ASSAM में मुस्लिम व्यक्ति को बीफ बेचने के आरोप में पीटे जाने और सूअर का मांस खिलाने के मामले में देश में माहौल गर्म है। तो वहीं ये पाकिस्तान की एक तरह से हेडलाइंस भी बन चुका है। इसको लेकर असदुद्दीन ओवैसी ने मोदी सरकार पर निशाना साधा है। तो चलिए सुनते हैं उन्होंने क्या कुछ कहा है।
शौकत अली एक सत्तर साल बूढ़ा है, क्या नाम है उसका? शौकत अली, सत्तर साल की उम्र है, पैंतीस साल से वो गोश्त का कारोबार करते हैं ASSAM में। ASSAM में गाय कशी पर पाबंदी नहीं है, सर्टिफिकेट मिलता है, लोग गाय खाते हैं, वहां पर नॉर्थ ईस्ट में खाते हैं। मगर कल क्या किया गया, शौकत अली को पकड़कर रोड पर किच्चड़ है, जूते मारे शौकत अली को, खूब मारा और पीटा, और इसलिए मारा और पीटा कि तूने कैसे बीफ को बेचा। उसके बाद शौकत अली को चेहरे पर दाढ़ी है, गरीब है, उसके मुंह में सूअर का गोश्त डालकर उसको खिलाया गया, सूअर का गोश्त डालकर खिलाया गया। बताओ आप कौन है, किसकी हुकूमत है मोदी? तुम उस्मानाबाद में ओवैसी का नाम लेकर लोगों को डरा रहे हो, मगर जहां तुम्हारी हुकूमत है, तुम्हारा चीफ मिनिस्टर है, वहां पर शौकत अली को मारकर, जहां पर गाय कशी की पाबंदी का कानून नहीं है, शौकत अली को मारकर तुम्हारे लोग, मैं जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं कि मारने वाले मोदी को चाहने वाले थे, मारकर शौकत अली के मुंह में सुअर डालकर खिलाया उसको। और शौकत अली का वीडियो देखो घर जाकर, उसकी आंखें फटी हुई है, देख रहा है कि मेरा ईमान गारत हो रहा है। मजमा घेरे में ले लिया शौकत अली को, किचड़ में लुटपुट। आप एक बेबस आदमी के चेहरे को देखो, शर्म महसूस होगी आप।
तो वहीं इसका जवाब बीजेपी नेता मौलाना शोएब कासमी ने दिया है। तो चलिए सुनते हैं उन्होंने इस मामले पर क्या कहा है। सर, जो मॉब लिंचिंग की ये जो ASSAM में घटना घटना हुई है, उस पर ओवैसी साहब ने डायरेक्ट बीजेपी पे बीजेपी पे हमला किया है, तो इस बारे में आपका क्या कहना है?
देखिए, असदुद्दीन ओवैसी साहब चुनाव जीतने के लिए सारे हथकंडे अपनाते हैं। क्या वो यहाँ आए उनसे मिलने के लिए शौकत से? क्या उनका कोई कार्यकर्ता यहाँ आया मिलने के लिए? क्या वो पूछने के लिए आया कि तुम किस हाल में हो, तुम्हें दवा मिल रही है नहीं मिल रही है, तुम्हारे ऊपर जो हादसा हुआ है तुम्हारा केस दर्ज हुआ है नहीं हुआ? असदुद्दीन जैसे लोग जिस देश को बांटने का काम कर रहे हैं, मुसलमानों को बहकाने का काम कर रहे हैं, इनकी असलियत अगर जाननी है तो आप हैदराबाद जाकर इनके इलाके में पूछिए। ये इन्होंने गुंडा एलिमेंट वहाँ पाल रखा है और हज़ारों हज़ारों केस मुसलमानों पर इन्होंने बनवा रखे हैं। और सिर्फ टीवी पे बोलने से, बातें करने से, झूठ बोलने से, बेईमानी करने से जो है मुसलमानों के रहनुमा आप नहीं हो सकते। और ये बात देश के मुसलमानों ने बता दी है। बिहार लड़ने आए वहाँ जलील होकर गए, महाराष्ट्र लड़ने आए वहाँ जलील होकर गए, उत्तर प्रदेश आए वहाँ जलील होकर गए। इस बार कई सीटों पर लोकसभा लड़ रहे हैं। देश के मुसलमान बता देगा क्या हम, आप हमारे लीडर नहीं है। हमारा लीडर वही बन सकता है जो इंसाफ करे और इंसाफ के साथ में काम करे।
लेकिन सर, ओवैसी साहब तो कहते हैं एमआईएम एक मुस्लिम पार्टी और मुस्लिमों के लिए, मुस्लिम के हक के लिए बहुत काम किया है और हमेशा लड़ती आ रही है। इस बारे में आपका क्या कहना है?
भाई कांग्रेस ने सत्तर साल से जो लूटा है, बर्बाद किया है मुसलमानों को, ओवैसी साहब उसके हिमायती हैं और जो है लगातार उसको जो है समर्थन देते चले आ रहे हैं, उनके बाप भी और वो भी। और मैं पूछना चाहता हूँ, ओवैसी साहब अगर कांग्रेस को कातिल कहते हैं, अभी पिछले दो हफ़्ते से उन्होंने ये कहना शुरू किया है कि कांग्रेस और भाजपा एक सिक्के के दो रुख हैं, तो मैं पूछना चाहता हूँ कि अगर सरकार केंद्र में बनेगी वो किसका साथ देंगे? वो कांग्रेस की गोद में जाके बैठेंगे या कहाँ खड़े होंगे?